हेलो फ्रेंड्स, आपकी कामनी एक बार फिर हाजिर है आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू।
तो आज हम बनाएंगे अंडा करी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। सबसे बढ़िया बात, जब हम इसे होटल ढाबों में जिस तरीके से खाते हैं ना जा कर के, वो स्वाद घर में नहीं आ पाता है, या हमें हमेशा शिकायत सी रहती है कि वो ढाबे वाली अंडा करी कैसे बनाते हैं घर में, जो कि हमें वही मार्केट वाला टेस्ट आए। तो चलिए भाई बिना देरी किए हुए करते हैं शुरू। तो शुरुआत सबसे पहले हमने यहाँ पे अंडे लिए हैं और अंडों को हमें यहाँ पे उबालना है। तो सबसे पहले एक पतीले में पानी लेना है। पानी हमेशा अंडों के ऊपर रहे, इतना पानी रखना है। और अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने से अंडों में क्रैक्स नहीं आते हैं, या फिर कभी-कभी अंडे जो है आपस में टकराते हैं ना, तो अंडा चिटक जाता है, कुछ पार्ट अंडे का बाहर आ जाता है। और पानी ऊपर रखने से ये प्रॉब्लम भी नहीं होगी। चलिए जब तक अंडे उबल रहे हैं तब तक यहाँ पे प्याज को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो मेरे प्याज है ना, ये मीडियम साइज़ के हैं, ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं लेकिन बड़े भी नहीं हैं। तो बस इन्हें मैं इस तरीके से लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर रही हूँ, देख सकते हैं आप। फ्रेंड्स, अगर आप प्याज बड़ा ले रहे हैं तो बड़ा प्याज दो लेना, चार मत लेना। ये छोटे हैं तो मैंने इसीलिए चार प्याज लिए हैं। और सभी प्याज को हमें इस तरीके से कट कर लेना है, पतला पतला ही कट करेंगे लेकिन इस तरीके से लंबाई में। चलिए प्याज कट हो गए हैं। अब यहाँ पे हम ले लेते हैं सरसों का तेल। अच्छा धुआंधार गर्म हो जाए, इसके बाद फ्लेम लो कर दें। और इन अंडों को हमने उबाल करके छील लिया है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे अंडे छील करके तैयार हुए हैं। तो चलिए फटाफट से अंडों को हम इस तरीके से फ्राई करेंगे। और ये देखिए कढ़ाई में डालते ही स्टील की कढ़ाई है तो ये नीचे चिपक गए हैं। और बस जब ये जो है पक जाएगा नीचे से तो अपने आप ही हल्के से ये निकलने लगते हैं। तो चलिए इसी तरीके से अलटते पलटते हुए हमें अंडों को अच्छे से फ्राई करना है। फ्रेंड्स, अक्सर आजकल मैं देखती हूँ वीडियोस में कि अंडे को फ्राई बहुत कम किया जाता है। अगर आपको कम फ्राई वाले पसंद हो, यानी डाल करके सिर्फ निकाल लेना है, तो आप उस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन जो ढाबे में मिलते हैं ना या रेस्टोरेंट में, वो अच्छे से अंडे को जो है बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं। तो बस आप देख सकते हैं बढ़िया से हमने अंडे को फ्राई किया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और जो अंडे फ्राई करते हैं ना तो इसकी जो ऊपर की स्किन है ना, वो बहुत अच्छी ब्राउन हो जाती है, जिससे ये ग्रेवी को भी अंडा एब्जॉर्ब कर लेता है। बहुत टेस्टी लगती है इस तरीके से सारे अंडे को हमने फ्राई करके निकाल लिया है। अब यहाँ पे उसी तेल में हम डालेंगे एक तेज पत्ता, दस से बारह काली मिर्च, एक मोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ा सा जीरा। साथ में हींग ऐड करेंगे। इन सभी मसालों को अच्छे से चटकने दें ताकि इनकी जो खुशबू है ना, ये तेल में बढ़िया से आ जाए। और मसाले तेल में अच्छे से पके हुए होंगे तो काली मिर्च जो है ना, जब हम साबुत डालते हैं तो तेल में अच्छे से पका लेना। फिर अगर मुँह में भी आती है ना खाने में, बाइट में तो बिल्कुल तीखी नहीं लगेगी और खाने में बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए अब प्याज डालेंगे और प्याज को हम इस तरीके से कंटिन्यूसली चलाएँगे। और देखिए एक एक लच्छा अलग अलग हो जाएगा पतला पतला ही काटना ताकि ये बढ़िया जल्दी से ब्राउन हो जाए। और ये देखिए लगभग प्याज हमारी इस तरीके से ब्राउन हो जानी चाहिए, कच्चा नहीं रहना, रखना है। अच्छा ब्राउन कलर आ जाए, तब यहाँ पे हमें फ्लेम बिल्कुल लो करके हल्दी पाउडर ऐड करना है। साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे जो है थोड़ा हल्दी पाउडर मैंने आधा चम्मच डाल दिया है। और अब यहाँ पे जो है एक से डेढ़ चम्मच मैंने मिर्च डाली है, कश्मीरी लाल मिर्च, दो चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे और अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने से प्याज का जो कुकिंग प्रोसेस है ये रुक जाएगा, यानी जलेगा नहीं और पानी डालने से मसाले भी अच्छे से पानी में फूल जाते हैं और जब हम पकाते हैं तो बहुत ही अच्छे जो है पक भी जाते हैं। चलिए अब यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। तो टमाटर को भी हम इसमें ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, आज मैंने लहसुन स्किप किया है। आप चाहें तो जब प्याज भून रहे थे मसाले डालने से पहले लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर लेना, लेकिन मुझे नहीं डालना था तो इसीलिए मैंने जो है स्किप किया है। चलिए टमाटर डालने के बाद में हमें इसमें ऐड कर देना है नमक स्वाद के अनुसार और अब हम इसे कर देंगे कवर। मीडियम आंच पे इसे पकाना, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना, नहीं तो पानी सूख जाएगा, प्याज अच्छे से सॉफ्ट नहीं होगा। तो बस मध्यम आंच में ही मसाला बढ़िया से हमें पकाना है। तो बस हल्का हल्का इस तरीके से प्याज को हम मैश करते जाएँगे और ये देखिए बढ़िया टेक्सचर आ जाएगा। तो थोड़ी देर इसे और भुनने देते हैं ताकि बहुत ही अच्छे से ये भुन जाए। तो लीजिए हमारा लगभग मसाला भुन गया है और मैं आपको इसे चला करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए प्याज अच्छे से गल गए हैं और ये जो प्याज हमने लंबा लंबा क्यों काटा है ये भी रीज़न समझ लेना। जब हम होटल ढाबों में खाते हैं ना तो प्याज इसी तरीके से काट करके डालते हैं। आपने देखा होगा कभी सब्जी बनते हुए शादी पार्टी में।
तो प्याज वो लंबा लंबा काटते हैं। इस तरीके से प्याज मतलब जो लंबा लंबा काट के डाला जाता है, अच्छे से पकाने के बाद एक मिठास सी आती है, जो कि ग्रेवी में बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स। वैसे हम चाहते तो प्याज टमाटर सभी को पीस सकते थे, लेकिन आज नहीं पीसा है, एकदम अलग लेवल का टेस्ट देने के लिए। अब यहाँ पे पानी डाल करके इसे कवर कर दिया है। पानी अच्छे से पक जाना चाहिए, इसके बाद हम इसे चलाएंगे। तो फ्रेंड्स पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लेना, जिस हिसाब से आपको ग्रेवी पसंद हो। तो चलिए फटाफट से अब यहाँ पे हम जब एक उबाल आ जाए तब हम हमें इसमें अंडे ऐड कर देने हैं और अंडों को भी एक बार चला लेंगे और हम इसे अब कवर करेंगे। कवर करके अंडा ग्रेवी सभी को बढ़िया से पका लेंगे। तो चलिए भाई इसे पकते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया हमारी anda curry तैयार हो रही है। लेकिन अभी ये अच्छे से पकी नहीं है, अभी हम इसे और थोड़ा पकाएंगे। उससे पहले जो ढाबा और मार्केट वाला टच आता है ना, एकदम अलग सा ग्रेवी में टेस्ट आता है, वो कैसे आता है? वो आता है कसूरी मेथी से। तो कसूरी मेथी ऐड करना, साथ में गरम मसाला आधा छोटा चम्मच और एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी डाल करके वापस से इसे कवर कर देना एक से दो मिनट के लिए। और लीजिए भाई हमारी anda curry बिल्कुल तैयार है बन करके। तो ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही शानदार लग रही है ना, कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। और ये देखिए फ्रेंड्स ग्रेवी भी बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर की बन करके तैयार हुई है। और ये जो प्याज के हल्के हल्के से आपको लच्छे दिख रहे हैं ना, ये बहुत अमेजिंग लगते हैं। थोड़ी देर मैंने इसे रख दिया था, इसके बाद का मैं आपको टेक्सचर दिखाती हूँ। रखने के बाद ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है इस तरीके से, और जो तेल है ये सब्जी के ऊपर आ जाता है, जिससे देखने में बहुत सुंदर ये दिखाई दे रही है। ये देखिए लग रही ना बिल्कुल ढाबे स्टाइल, तो बहुत बढ़िया बनी है फ्रेंड्स। चलिए कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो मैंने यहाँ पे चावल निकाल लिया है फ्रेंड्स, ये रेगुलर राइस है जो कि मैं जो है खाने में डेली यूज़ करती हूँ, क्योंकि डेली में बासमती या पुलाव तो यूज़ नहीं किया जा सकता है और ग्रेवी के साथ मुझे पुलाव खाना पसंद नहीं है। तो सिंपल राइस लेंगे और यहाँ पे मैंने खीरा लगा दिया है, दो रोटी। ये लीजिए मेरा जो है डिनर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए भाई बातों बातों में आपसे मेरी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करते जाना, ना अच्छा लग रहा हो तो डिसलाइक भी कर देना, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो चलिए मैं आपको टेस्ट करके बताती, क्योंकि जब मैं खाऊंगी तभी तो आपको बता पाऊँगी कि कैसा बना। बहुत टेस्टी बना है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी। ये जो प्याज के लच्छे आपको जो दिखाई दे रहे हैं ना, इनका अलग ही लेवल का टेस्ट आता है। जैसे हमने इसको दम anda curry स्टाइल बनाया, बहुत टेस्टी है, एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए बाय एंड टेक।